Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लाए हैं हिंदी के बेहतरीन क्वेश्चन जो कि हर कंपटीशन एग्जाम में बार बार रिपीटेडली पूछे जाते हैं। आप इस वीडियो को देखें ताकि आपके बहुत ही अच्छा बेनिफिट हो और आप हिंदी के क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन तरीके से कर सके। तो पहला क्वेश्चन है, जीवा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो आंसर हो जाएगा तीन प्रकार के। कैसे फ्रेंड्स, तो देखते हैं। जीवा के आधार पर फ्रेंड तीन प्रकार के स्वर होते हैं, अग्र स्वर, मध्य स्वर और पश्च स्वर। यानी बोलने के आधार पर तीन प्रकार के स्वर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय कौन सी संज्ञा है? गाय कौन सी संज्ञा है? फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें और बने रहे वीडियो में, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन मिलने वाले हैं आपको। गाय एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। कैसे फ्रेंड्स? गाय यानी एक पशु है जो कि गाय है और गाय यानी उसका नाम आता है राठी, तो यह एक व्यक्ति के संबंध में आता है। तो व्यक्ति क्या है? एक जाति या व्यक्तिवाचक संज्ञा है। तो गाय क्या है? एक व्यक्तिवाचक संज्ञा है। निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द प्रश्नवाचक सर्वनाम है? सभी में प्रश्नवाचक सर्वनाम होना चाहिए। तो आंसर है ए, कौन क्या किसने। तो आंसर क्या हो जाएगा? पहला, कौन क्या किसने, इसमें प्रश्न की सर्वनाम है। खूंटी शब्द का बहुवचन होगा। ये बहुत जनों के गलत आया हो फ्रेंड्स, आप कमेंट करें। आंसर हो जाएगा बी, खूंटिया। निम्न में से पुल्लिंग शब्द नहीं है। फ्रेंड्स शब्दों का उच्चारण से पता चल जाएगा कि पुल्लिंग कौन सा है, पुल्लिंग कौन सा नहीं है। तो इसमें नकल हो जाएगा आंसर, आंसर सी नकल। संज्ञा से बने विशेषण में से कौन सा अशुद्ध है? संज्ञा से बने विशेषण में से कौन सा अशुद्ध है? आंसर हो जाएगा पहला ए, बंगाल बंगाली। भूखे को अन्न दो और प्यासे को जल वाक्य किस कारक का उदाहरण है? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन बहुत ही समझने वाला क्वेश्चन है। यानी इसमें क्या कह रहा है, भूखे को अन्न दो, यानी अगर किसी को कुछ दिया जा रहा है तो ये संप्रदाय कारक हो जाएगा। यानी भूखे को अन्न दो और प्यासे को जल, तो इसका आंसर हो जाएगा संप्रदाय कारक, आंसर ए। कुसुम गर गई वाक्य में प्रयुक्त काल है। कुसुम गर गई, इस वाक्य में कौन सा काल आ रहा है फ्रेंड्स? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सामान्य भूतकाल। गई, गर गई यानी जस्ट अभी गई, इस अभी जस्ट गई थी या गई, यानी सामान्य भूतकाल। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी, सामान्य भूतकाल। धीरे धीरे चलिए वाक्य में क्रिया विशेषण है। धीरे धीरे चलिए वाक्य में क्रिया विशेषण है।
फ्रेंड धीरे धीरे, ये क्या है? धीरे धीरे चलिए, यानी कैसे चलिए? धीरे धीरे चलिए। तो कैसे कब आता है? कैसे जब किसी वर्ड में आता है तो कैसे चलिए, ये एक रीतिवाचक क्रिया है, तो आंसर हो जाएगा डी, रीतिवाचक क्रिया। निम्न में से दूर उपसर्ग से बना शब्द नहीं है। दूर उपसर्ग से बना शब्द नहीं है। दूर, दूषशील, आंसर क्या हो जाएगा? ए, दूषशील। पहला आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आप कमेंट करें कि आपको कौन से क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम हो। निर्बद्ध शब्द में मूल शब्द व उपसर्ग हैं। बहुत ही अच्छा और इजी क्वेश्चन है। निर्बद्ध शब्द में मूल शब्द व उपसर्ग हैं। आंसर हो जाएगा बी, नीर प्लस बद्ध, बी आंसर। आल, आला, एरा किस प्रकार के तद्धित प्रत्यय हैं? तो फ्रेंड्स जैसे चाचा, चाची, ये किस प्रकार के वर्ड हैं? आल, एरा, आला, ये सब एक प्रकार के संबंधवाचक है, संबंध मतलब बताते हैं। तो ये क्या हो जाएँगे? संबंधवाचक। आंसर हो जाएगा सी, संबंधवाचक क्रिया। इसमें लौकिक शब्द में प्रत्यय हैं। लौकिक शब्द में प्रत्यय। तो फ्रेंड्स आंसर दे कमेंट करके। आंसर हो जाएगा इक प्रत्यय, लो लौकिक इक प्रत्यय। आंसर डी। अपार शब्द का पर्यायवाची नहीं है। अपार शब्द का पर्यायवाची नहीं है। जैसे असीम, असीम ये भी अपार, जैसे मैं तुम्हें असीम प्रेम करता हूँ, मैं तुम्हें अनंत प्रेम करता हूँ या बेहद शुभकामना देता हूँ, ये सब अपार की श्रेणी में आते हैं, लेकिन दोष नहीं आता है, तो आंसर हो जाएगा ए दोष, जो कि अपार का पर्यायवाची नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इच्छित शब्द का विलोम है। इच्छित शब्द का विलोम। तो फ्रेंड्स आपको पता होगा जब भी विलोम शब्द बनाना होता है तब हम अ जोड़ देते हैं और उसका विलोम बन जाता है। तो इसमें अ जोड़ने पर अनिश्चित, आंसर बी अनिश्चित। निम्नलिखित में से किस विकल्प में आसिक्त, आसित युग, युग्म शब्द का सही अर्थ है? तो फ्रेंड्स आसित इसका मतलब होता है अनुरुक्ति और आसित इसका मतलब होता है निकटता। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी आंसर हो जाएगा।
इसी के साथ अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, कमेंट करके बताएं आपके कितने क्वेश्चन हुए हैं सही। मिश्रित तथा संयुक्त वाक्यों में विपरीत अर्थ प्रकट करने या विरोधपूर्ण कथन प्रकट करने वाले उपवाक्यों के बीच में किस प्रकार का विराम विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? अर्ध विराम का प्रयोग किया जाता है मिश्रित वाक्यों में। तो आंसर डी, तुम कब आओगे, इस वाक्य में उचित विराम चिन्ह का प्रयोग होगा। तुम कब आओगे, कब यानी किसी से प्रश्न किया जा रहा है कब, तो आंसर हो जाएगा ए, प्रश्नवाचक चिन्ह। फ्रेंड्स, आशा करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।